नमस्कार विद्यार्थियों, welcome again to my channel SandeepJainClasses। आज हम क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश compulsary की टेक्स्ट बुक Panorama के fifth chapter love across the salt desert की स्टडी करेंगे। इसकी इस स्टडी के अंतर्गत हम इसकी डिटेल में समरी समझेंगे और इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर भी देखेंगे। कहानी love across the salt desert मानवीय इच्छा और दृढ़ निश्चय की जीत की कहानी है। आइए इस कहानी का सारांश समझते हैं। कच्छ गुजरात में लगातार तीन वर्ष तक सूखा पड़ा था। बादल आते चले जाते, मॉनसून आता चला जाता, धरती पर चारों ओर दरारें पड़ गई। धरती पैरालाइज्ड मोनस्टर की भांति नजर आने लगी, जिसकी पीठ पर सूखी परतें जम गई हो, घाव के निशान पड़ गए हों और जिसकी त्वचा छालों जैसी हो गई हो। ऐसी धरती नजर आती थी। पशुओं की हालत और भी बुरी, पशु दुबले पतले व क्षीणकाय हो गए। बावल नामक झाड़ी की पत्तियां खाने वाले केवल ऊंट ही इस तरह की परिस्थिति में आराम से रहे, जिंदा रहे। लेकिन एक दिन काली घटाओं के साथ आए बादल जम कर बरसे। हालांकि सूखा समाप्त हुए अब दो वर्ष हो गए हैं, लेकिन सभी को वो दिन याद है जब पहली बरसात हुई थी। वो दिन जिस दिन फातिमा ने गांव में पहला कदम रखा था, सभी को आज भी याद है। उसका उस, उसका इस गांव में आना एक कहानी है और ये कहानी है नजब की। पाकिस्तान में गर्म मसालों के व्यापारी की इस पुत्री को पाने के लिए नजब ने कच्छ का नमक वाला रेगिस्तान पार करने की ठानी थी और इसको प्राप्त करने के लिए उसने अकेले ने ये रेगिस्तान पार किया था। अपने ऊंट अल्लाह रखा के साथ की इस यात्रा के पड़ाव में नजब कच्छ की सबसे ऊंची पहाड़ी, जो काली पहाड़ी थी, बेसाल्ट की पहाड़ी थी, जिसे काला डूंगर कहा जाता था, वहाँ पंचमई पीर के पदचिन्हों की इबादत के लिए रुका। परंपरा के अनुसार वहाँ सियार के लिए खाना रखना होता था। यदि सियार आकर खाना नहीं खाते थे तो ऐसा माना जाता था कि अ, अशुभ हो गया है और यात्रा स्थगित करनी पड़ जाती थी। एक लोक कथा के अनुसार सौ वर्षों से भी पहले पंचमई पीर एक सियार के साथ कच्छ के इस इलाके में लोगों की सेवा करने के लिए आए थे। पीर के सम्मान में पहाड़ी की चोटी पर प्रत्येक रात को एक दिया जलाया जाता था।
नजब अब आगे की यात्रा के लिए रवाना हुआ, जो एकदम निर्जन इलाका था। इससे आगे का इलाका निर्जन इलाका था। आखिरी गांव कुरान से आगे अब केवल रेतीले टीले थे और दूर दूर तक बस्ती का कोई नामो निशान नहीं था। नजब बचपन से ही शर्मीले स्वभाव का अंतर्मुखी लड़का था। पिता आफ्ताब के अनुसार नजब कैसे दुकान चलाएगा, जो कि बेचे हुए सामान की कीमत मांगने में भी उसे शर्म आती थी। नजब अभी 20 वर्ष का ही हुआ था और इससे पहले भी कच्छ के इस रण को चार बार पार कर चुका था। चार बार वह सीमा पार पाकिस्तान जा चुका था, लेकिन या तो अपने पिता आफ्ताब के साथ या उस धूर्त बूढ़े तस्कर जम्मन के साथ उसने ये यात्राएं की थी। जम्मन, जिसे सैकड़ों बार गैर कानूनी तरीके से सिंध पाकिस्तान में जाने का अनुभव था, वे हर बार अपने साथ पाँच सौ रुपये के तेंदू पत्ते लेकर जाते थे और सरहद पार बारह सौ रुपये में उसे बेच देते थे। लेकिन दलालों, बिचौलियों, शरण देने वाले मित्रों, रिश्तेदारों को रिश्वत देने के बाद उतने ही पैसे बचते थे कि वे वापसी में वहाँ से टेरेलिन के कपड़े खरीद कर ले आते थे। इन्हीं यात्राओं के दौरान एक बार वे लौंग के व्यापारी, लौंग के विक्रेता काले शाह के यहाँ ठहरे थे, जो एक लंबा चौड़ा और धूर्त व्यक्ति था, लेकिन उसकी पुत्री फातिमा अत्यंत सुंदर थी। नजब और फातिमा एक दूसरे को देखते ही पसंद करने लगे। फातिमा की सगाई उसी गांव के एक हकलाने वाले व्यक्ति से हो गई थी, जिसे वह नापसंद करती थी और जिसकी हकलाहट की गांव में सभी लोग मजाक उड़ाते थे। वहां से लौटते समय नजब ने फातिमा को मन ही मन आश्वासन दिया कि वह उसे लेने एक दिन जरूर आएगा। अपने गांव खावदा लौटने के बाद नजब ने वापस सरहद पार जाने के प्रयास शुरू कर दिए। वह फातिमा को जल्दी से जल्दी वापस अपने गांव खावदा लाना चाहता था। उसे विश्वास था कि वह अकेले ही सरहद पार कर सकता था। और एक दिन सुबह सुबह तस्कर जम्मन के द्वारा ही आफ्ताब को पता चला कि नजब अपने ऊंट अल्लाह रखा के साथ गांव से गायब है। जमन नाराज था कि उस मूर्ख लड़के ने बिना उसे बताए सलाम किए और सौ रुपये दिए ऐसी भारी गलती कैसे कर डाली, बिना उससे पूछे कैसे चला गया, बिना उसे रिश्वत के रुपए दिए कैसे चला गया।
आफताब को बाद में पता चला कि नजब ने अपनी योजना में अपनी माँ को भी सम्मिलित कर रखा था। वो माँ का सोने का कंगन लेकर गया था। आफताब को अपने तेंदू पत्ते के व्यापार की ज़्यादा चिंता थी कि मूर्ख लड़का जाते जाते तेंदू के पत्ते भी लेकर नहीं गया। तेज डग भरते अल्लाह रखा ने नजब को भोर होने से पहले ही काला डूंगर से 20 मील आगे सारबेला पहुंचा दिया था। यहाँ उसने विश्राम किया। दिन में सीमा पार करना असंभव था। सिंधी सिपाही अपने निगरानी स्तंभों से चौकसी करते हुए कोई भी हलचल या गतिविधि दूरबीन से तुरंत पकड़ सकते थे। दोपहर में प्याज और सूखी बासी रोटी का भोजन करने के पश्चात नजब को फातिमा की याद आने लगी। दूरी दस मील ही थी, लेकिन रात से पहले निकलना अत्यंत खतरनाक था। थोड़ी ही देर में चितकबरे बादलों ने आसमान को घेर लिया। तेज हवा चलने लगी और हवा के साथ तेज आंधी चलने लगी। नजब को बॉर्डर क्रॉस करने के लिए यह मौका उपयुक्त लगा, बहुत ठीक लगा। हालांकि ये पागलपन था। ऊंट भी थका हुआ था और दिन के समय सीमा सुरक्षा बल व सिंध के सिपाही सतर्क थे, लेकिन फातिमा की याद के वशीभूत होकर नजब सीमा पार करने चल पड़ा और खंबा नंबर एक हज़ार छियासठ से उसने बॉर्डर पार कर लिया। दो सिंधी चौकियों जगताराई और विंगुर के मध्य नजब को होकर जाना था, लेकिन वह वहां से थोड़ा भटक गया और पाकिस्तानी निगरानी दल ने दूरबीन से उसे जाते हुए देख लिया। बिना रिश्वत दिए एक भारतीय का अपनी सीमा में प्रवेश वे सहन नहीं कर सके। एक मील तक उसका पीछा हुआ, उस पर गोलियां दागी गई, लेकिन उड़ती धूल ने उसे बचा लिया, आंधी ने उसे बचा लिया। आधे घंटे बाद जब रेत बैठी तब रेगिस्तान में वह अकेला था। अगले कुछ घंटे घबराहट में बीते। अल्लाह रखा अत्यधिक थक गया था, इसलिए नजब ने बोझ कम करने के लिए उसके बगल में पैदल चलने का निश्चय किया।
गर्म लोहे जैसे आकाश के नीचे मरुस्थल तप रहा था। घंटों की भटकन, मरीचिका, तपन के बाद आखिर शाम होने को आ गई। वह अपनी मंजिल के बहुत नज़दीक आ गया था। उसकी एड़ियाँ घायल हो गई थी। रात घिरते ही वह एक घंटे में लौंग विक्रेता काले शाह के घर के सामने पहुँच गया। फातिमा से मिलते ही उसकी चमकीली आँखों से अंधेरे घर में उजाला हो गया। काले शाह को उसके आने का पता नहीं चला। काले शाह को भोर होने से पहले ही सिपाही ने ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा बजाकर जगा दिया और उससे तस्कर के बारे में खोजबीन की कि एक तस्कर आया हुआ है, क्या तुम्हें पता है? काले शाह ने अनभिज्ञता ज़ाहिर की। सिपाही उसे चेतावनी देकर चला गया। बाद में फातिमा ने जब उसे नजब के बारे में बताया कि पशु बाड़े में वह रुका हुआ है तो काले सा घबरा गया। अभागा नजब व्यापार के लिए तेंदु पत्ते भी नहीं लेकर आया था। काले शाह ने उसे डांटा तो नजब ने सोने का कंगन दिखाया और कहा कि चाचा जान, मैं लौंग खरीदने आया हूँ और सोना देकर कीमत अदा करूँगा। अगले दो दिन काले शाह लौंग खरीदने और अल्लाह रखा को गायों के बाड़े में छिपाने में व्यस्त रहा। फातिमा ने नजब को महफूज अली के बारे में बताया, जिसके साथ उसकी सगाई हो रखी थी, जो हकलाता था और जिसका सभी बड़े बच्चे मज़ाक उड़ाते थे। नजब ने फातिमा को अपने साथ चलने का ऑफ़र दिया। फातिमा ने मौन स्वीकृति दे दी। अगली शाम अपने पिता के सोने के बाद फातिमा चुपके से गाँव के बाहर निकल आई, जहाँ नजब अल्लाह रखा के साथ उसका इंतज़ार कर रहा था। वह हमेशा के लिए अपना गाँव छोड़ आई थी। उसके लिए अपना प्रेम इन सबसे महत्वपूर्ण था। दो देशों की भौतिक सीमाओं से महत्वपूर्ण था। हिंदुस्तान, पाकिस्तान से उसे कोई मतलब नहीं था। उसे बस अपनी बोली में थोड़ा बदलाव करना था, कच्छ भाषा का पुट जोड़ना था और सिंधी को अपनी बोली में कम करना था। सारबेला पहुँचते पहुँचते वह थक कर सो गई थी। दोपहर तक आसमान बादलों से भर गया था। एक और रात तेज हवाओं का सामना करते हुए यात्रा में व्यतीत हो गई। जैसे ही वे खावदा पहुँचे, नजब के गाँव पहुँचे, आकाश बादलों की गर्जना से गूंज उठा।
उस रात आफताब यानी नजब के पिता तीन बार दरवाज़ा खोलने के लिए उठे। उन्हें लगा कि उस, उनका पुत्र घर आ गया है, लेकिन तीनों बार ये हवाओं के झोंके ही निकले जिनके कारण दरवाजे बज रहे थे। लेकिन इस बार दरवाजे पर लगातार जोर-जोर से थपथपाहट हुई। दरवाजे पर जोर-जोर से थपथपाहट हुई। दरवाज़ा खोला तो बिजली की रोशनी में बाहर खड़ा अल्लाह रखा दिखाई दिया। बरसात की मोटी-मोटी बूंदें गिरनी शुरू हो गई थी। आफताब ने अपनी खुशी को दबाते हुए और दृढ़ होते हुए कहा कि कुछ लेकर आए हो। आफताब अपनी खुशी को प्रकट नहीं करना चाहते थे। नजब ने जी हाँ कहते हुए फातिमा को उनके सामने प्रस्तुत कर दिया। बाहर बरसात और तेज हो गई और तीन साल के सूखे को अपने साथ बहा कर ले गई। तो आशा है आपको इस पाठ की समरी भली भांति समझ में आ गई होगी। आइए हम इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर देखते हैं। एक प्रश्न है, Why did the Rann look like a paralysed monster? Rann यानी कच्छ का रण एक असहाय दैत्य जैसा क्यों दिखाई देने लगा था? हमने देखा था कि कच्छ में लगातार तीन वर्ष से सूखा पड़ रहा था। वहाँ पे बादल आते और चले जाते, मानसून भी वहाँ नहीं बरसा और इन सब के कारण से कच्छ का रण असहाय दैत्य यानी पैरालाइज्ड मॉन्स्टर की भांति नजर आने लगा, जिस पर दरारें पड़ गई, जिसकी पीठ जो है ऐसा लग रहा था कि जिसके ऊपर सूखी परत जमी हो, घाव के निशान हो और जिस पर ड्राइड ब्लिस्टर यानी जो स्किन है वो सूखे छालों जैसी दिखाई देने लगी थी। एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, What important incident occurred when Fatima came into the village? जब फातिमा गांव आई तो क्या महत्वपूर्ण घटना घटित हुई? हम जानते हैं, हमने अभी पाठ में पढ़ा कि फातिमा ने जब उस गांव में पहला कदम रखा तो आसमान बादलों से घिर गया, बरसात की मोटी-मोटी बूंदें गिरने लगी और उस दिन इतनी तेज़ बारिश हुई कि वहाँ पड़ने वाला तीन साल का सूखा जो है वो वहाँ से पूरी तरह से बह कर चला गया, सूखा वहाँ से समाप्त हो गया। और इसीलिए फातिमा के उस दिन के आगमन को याद किया जाता है, एक ये यादगार घटना बन गई।
एक अन्य प्रश्न है, Why was it not easy to cross the boundary? How were people checked while crossing the border? Boundary को पार करना, सीमा को पार करना आसान क्यों नहीं था और सीमा पार करते समय लोगों की किस प्रकार जांच की जाती थी? हमने इस पाठ में पढ़ा कि सीमा को पार करना, बाउंड्री क्रॉस करना आसान नहीं था क्योंकि दोनों देशों में चौकसी लगातार रहती थी और इस साइड में सीमा सुरक्षा बल के जवान तैनात थे और पाकिस्तान की साइड में सिंध की पेट्रोलिंग पार्टी तैनात रहती थी और साथ ही उनके वहाँ पर बड़े वो बाइनोक्यूलर्स के साथ में वॉच टावर्स से वो निगरानी करते थे। दूरदर्शी दूरबीन के साथ में वो वॉच टावर से एनी टाइम वहाँ पे निगरानी करते थे, इसलिए सीमा पार करना आसान नहीं था। एक अन्य प्रश्न है कि why was Fatima happy despite she was leaving her country as well as home? हालांकि फातिमा अपना देश और अपना घर छोड़ रही थी, फिर भी वह खुश क्यों थी? हमने देखा कि फातिमा और नजब आपस में अत्यंत प्रेम करते थे और फातिमा की सगाई हकलाने वाले महफूज अली से हो गई थी, जिसे वो बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। और जब नजब ने उसे वहाँ से अपने घर चलने का ऑफ़र दिया तो उसने खुशी-खुशी उसे स्वीकार कर लिया और उसके लिए उसका प्रेम ज़्यादा महत्वपूर्ण था और इसीलिए वह प्रसन्नता के साथ में अपना देश, अपना गांव, अपना परिवार छोड़ने के लिए तैयार हो गई थी। एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, discuss the aptness of the title love across the salt desert. यानी इस पाठ का शीर्षक love across the salt desert वो कितना एप्ट है, और इस शीर्षक पर आप विचार विमर्श करें। हम जानते हैं ये कहानी नजब और फातिमा की कहानी है। इस कहानी का नायक नजब जो है वो एक शाई लड़का है, यानी शर्मीले प्रकृति का लड़का है और इतना शर्मीला है कि उसके पिता भी एक बार कहते हैं कि वो उसकी दुकान में कोई चीज़ अगर बेचेगा तो ग्राहक से उसकी कीमत तक नहीं वसूल कर पाएगा क्योंकि उससे शर्म आती है। लेकिन जब उसने सरहद पार पाकिस्तान में मसाले बेचने वाले की लड़की फातिमा को देखा तो फातिमा और नजब आपस में प्रेम करने लगे और इसका ये प्रेम, नजब का ये प्रेम उसे सरहद पार करने से नहीं रोक पाया। उसका जो शर्मीलापन था वो उसे उसे प्राप्त करने से नहीं रोक पाया। तो फातिमा को लाने के लिए, उसको प्राप्त करने के लिए उसे इस बाउंड्री को क्रॉस करना पड़ा। इसके लिए उसको अत्यंत कठिन जो मेहनत है वो करनी पड़ी और ये जो सफ़र था उसमें अनेक दुविधाएं थी, अनेक समस्याएं थी, उसको अपने जान से भी हाथ धोना पड़ सकता था। इन सबको सह कर वह बाउंड्री क्रॉस करके और फातिमा को लेकर भारत वापस आया, अपने गांव वापस आया और इस प्रकार से वो अपने दृढ़ निश्चय और अपने परिश्रम और अपनी हिम्मत के द्वारा अपने इस प्रेम को सफल करने में पूर्ण हो पाता है। और इसलिए इस कहानी का शीर्षक love across the salt desert बिल्कुल उपयुक्त है, बिल्कुल एप्ट है। तो आशा है आपको ये पाठ भली भांति समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो लेसन पसंद आया है तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।